Hello everyone, welcome back to YouTube channel agriculture and GK. आज हम लोग बात कर रहे हैं ASRB NET, ICAR NET aquaculture के सॉल्व पेपर को लेके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और अगर आप अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारा agriculture and GK Android app, जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। प्लस आप जुड़ सकते हैं हमारे इंस्टा और हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है आज का हमारा, marine cat fishes come under family. जो मरीन फिशेस होती हैं, ठीक है, कैट फिशेस होती हैं, वो किस किस फैमिली के अंडर आती हैं? तो ये आपकी जो है कि प्लोटोसिडिडे और एरिडे के फैमिली में के, के अंदर आती हैं, ठीक है। Then उसके बाद है the number of larval stage present in P monodon. तो पी मोनोडॉन में कितने लार्वल स्टेजेस होते हैं? तो वो आपके ट्वेल्व होते हैं। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका ट्वेल्व हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, PCR process was discover by Kary Mullis in year. तो किस ईयर में उन्होंने डिस्कवर किया था? तो उन्होंने 1983 में पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन को इन्होंने डेवलप किया था। पीसीआर का फुल फॉर्म हो जाएगा पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, ओके। और कैरी मुलिस ने इसको डिस्कवर किया था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे T mossambica introduce in India in year. तो बात करेंगे किस ईयर में जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में, तो ये 1952 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट बात करेंगे M rosenbergii attain first maturity in. तो जो एम रोजनबर्गी है वो कितने मंथ में पहली मैच्योरिटी, पहली बार uh, जो है अपनी मैच्योरिटी को अटेन करता है? तो वो आपका जो है कि करेक्ट ऑप्शन होगा four to five months, okay. चार से पाँच महीने में वो जो है कि अपनी पहली मैच्योरिटी को अटेंड कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे in India C batrachus commonly known as. तो जो सी बैट्राकस है वो कॉमनली क्या कहते हैं इन्हें? तो इन्हें हम लोग मंगूर बोलते हैं, ठीक है, मंगूर, ओके, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है dash is called as aquatic chicken. Aquatic chicken किसे कहते हैं, है ना? आ, तो यहाँ पे आपका हो, क्या हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन? ये हो जाएगा टिलापिया, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन टिलापिया हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे stickiness is a common carp egg remove by. जो कार्प में स्टिकीनेस होता है एग में, कार्प के एग में, उसे कैसे हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, क्या सोल्यूशन यूज़ करेंगे? तो वहाँ पे सॉल्ट कार्बाइड सोल्यूशन हम यूज़ कर सकते हैं। सो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे सॉल्ट कार्बाइड था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे the number of larval stage M rosenbergii. M rosenbergii में लार्वल स्टेज आपके ट्वेल्व होते हैं, ठीक है, एम रोजनबर्गी में लार्वल स्टेज ट्वेल्व होते हैं और एपी मोनोडॉन में ट्वेल्व होते हैं और एम रोजनबर्गी में इलेवन होते हैं, ठीक है। पी मोनोडॉन में ट्वेल्व और आपके एम रोजनबर्गी में इलेवन, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है which is called as a mother of probiotic. Probiotic mother of all probiotics किसे कहते हैं? तो ये आपके लैक्टिक एसिड हो जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे लैक्टिक एसिड हो जाएगा, ओके, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है which method is use for transmitting gene into animal. तो जीन इनटू एनिमल ट्रांसमिट, ट्रांसफर करने के लिए क्या यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा micro injection plus electroporation, micro injection plus electroporation दोनों हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है in shrimp Y organ produce. तो वाई ऑर्गन कब प्रोड्यूस होता है? मोल्टिंग के दौरान ये जो है कि प्रोड्यूस होता है वाई ऑर्गन। नेक्स्ट बात करेंगे secondary structure present, secondary structure character are prominent in. जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर होता है वो किस में प्रोमिनेंट होता है, ठीक है। तो ये आपके जो है कि स्पर्मिंग सीजन के द्वारा ये के टाइम ये जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर होते हैं ये आपके एक्टिव होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एक्रोसोम is found in. जो एक्रोसोम होता है वो कहाँ मिलता है? तो एक्रोसोम आपके हेड ऑफ the sperm में मिलता है, ठीक है। और हेड उसके बाद जो है कि आपके मिडिल पार्ट हो जाएंगे जहाँ के माइटोकॉन्ड्रियाज होते हैं। नेक्स्ट आपके जो है कि टेल होते हैं। बात करेंगे ये आपके हेड हो गए, ठीक है। Then उसके बाद ये आपके मिडिल पार्ट हो गए, फिर इसके बाद जो है टेल आ जाता है, ठीक है। एक, बात करेंगे स्पर्म के, तो यहाँ पे आपके एक्रोसोम होते हैं, ठीक। ये आपके मिडिल पार्ट हो गए, मिडिल पार्ट, और यहाँ पे आपके माइटोकॉन्ड्रियाज होते हैं जो कि आपको मूवमेंट में एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, और ये जो टेल होते हैं ये मूवमेंट में हेल्प करते हैं। तो ये हो गए पूरे के पूरे एक्रोसोम है और उसके स्पर्म और स्पर्म के पार्ट के बारे में। नेक्स्ट बात करेंगे cyclomorphosis is very common in. तो साइक्लोमॉर्फोसिस किस में कॉमन होता है? तो ये हो जाएगा आपका क्लैडोसेरांस में। क्लैडोसेरेंस में जो है कि आपके ये कॉमन होते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे pearl is formed by the secretion of. तो पर्ल किसके सिक्रेशन के द्वारा होता है? तो ये आपके मेंटल टिश्यू के द्वारा होते हैं। मेंटल टिश्यूज़ का जो सिक्रेशन होता है जिससे पर्ल फॉर्मेशन होता है, ओके। बात करेंगे पर्ल किस वाले किस फैमिली बनाते हैं, तो ये आपके मलुस्का जो होती हैं, मलुस्का जो होते हैं ये आपके जो है कि पर्ल्स जो है बनाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे the sex ratio recommended for liver bearer. तो यहाँ पे सेक्स रेशियो आपका three is to sorry one is to three हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is a mutagens. Mutagens क्या होता है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका नाइट्रिक एसिड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है adjuvant is a substance that. Adjuvants क्या होते हैं? तो ये आपके इनहेंस इम्यूनिटी रिस्पॉन्स, इनहेंस क्या करते हैं? इम्यूनिटी रिस्पॉन्स को ये एडजुवेंट जो होते हैं इनहांस यानी बढ़ा देते हैं। नेक्स्ट है lymphocyte carrying neither T cell और nor B cell marker is called. तो जो लिम्फोसाइट है ना कि टी सेल भी नहीं है और बी सेल भी नहीं है, तो उन्हें हम लोग नल सेल बोलते हैं, ठीक है, नल सेल उन्हें बोला जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे which fish is are which fishes are true hermaphrodite. तो यहाँ पे आपके सेरेनिडी और स्पैरिडी जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट बात करेंगे race base based aquaculture farming system. तो यहाँ पे लैंड जो है farm land based aquaculture farming system हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन लैंड हो जाएगा। नेक्स्ट है an imaginary line joining the equal points of all elevation is called. तो ये आपके कंटूर हो जाएंगे, यहाँ पे आपके करेक्ट ऑप्शन कंटूर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है the top of embankment is called. तो इन्हें क्या बोलते हैं, क्रेस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे first determine the primary structure of insulin. Insulin आपके जो है कि सेंगर ने आपके इसको जो है कि, अ, वो किया था, ठीक है, प्राइमरी स्ट्रक्चर इनका दिया था। अब इंसुलिन जो है कि डायबिटिक पेशेंट को जो है कि दिया जाता है, ठीक है, और इंसुलिन जो है कि आपके बीटा सेल से जो है कि जो कि पैनक्रियाज में होता है और आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में ये प्रोड्यूस होता है। अल्फा और बीटा सेल्स दो होते हैं और ये जो बीटा सेल से ये जो इंसुलिन प्रोड्यूस किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे vitamin also B two also known as. तो विटामिन बी टू ऑल्सो क्या कहते हैं, इसे हम लोग राइबोफ्लेविन बोलते हैं। नेक्स्ट है the compound produce by an organism that inhibit and micro inhibit and the micro organisms is called as. तो इन्हें एंटीबायोटिक कहते हैं। क्या होता है कि जो, अ, कुछ, अ, ऐसे ऑर्गेनिज्म कुछ कंपाउंड प्रोड्यूस करते हैं जो दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के, अ, जो भी उनके कार्य हैं उनको रोक देता है, तो वो आपके एंटीबायोटिक्स होते हैं। नेक्स्ट है, अ, excretory, uh, excretory organ is called. तो एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है आपके किडनी होते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग 29 की। 29 है share is also known as. तो शेयर को आप लोग किंग ऑफ फिशेस भी बोलते हो, किंग ऑफ फिशेस। नेक्स्ट है pen culture is practice in. तो पेन कल्चर आपके चिलिका लेक में, लेक में जो है कि आपके कल्चर किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है fertilise egg size is common carp. जो, जो एग का साइज होता है कॉमन कार्प के लिए वो कितना होता है, तो यहाँ पे आपका 1.6 एम एम यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट बात करेंगे fresh water mussels for pearl production. तो यहाँ पे आपके लिए, अ, क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा लैमेलेडेंस मार मार्जिनलिस। ओके, लैमेलेडेंस मार्जिनलिस जो है आपके करेक्ट ऑप्शन थे वहाँ पे। नेक्स्ट बात करेंगे For the control of E U S which one is use, तो यहाँ पे आपका ई यू एस के लिए हमें क्या यूज़ हम यहाँ पे करेंगे। सो यहाँ पे आपका हो जाएगा सिफैक्स point one P P M, सिफैक्स point one P P M हम यहाँ पे ई यू एस के लिए को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है cryo preservation is done only for, तो क्रायो प्रिजर्वेशन जो है आपके स्पर्म के कंट्रोल के लिए वहाँ के ऑप्शन के अकॉर्डिंग स्पर्म के कंट्रोल के लिए रखते हैं, ठीक है। किस में रखते हैं? लिक्विड नाइट्रोजन पे। क्रायो प्रिजर्वेशन का मतलब होता है कि बहुत बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर, यानी कि माइनस वन नाइन्टी टू या वन नाइन्टी के आसपास ये जो है कि यूज़ करते हैं हम लोग nitrogen, minus one ninety two nitrogen जो कि लिक्विड नाइट्रोजन होता है, ठीक है, लिक्विड नाइट्रोजन। कभी-कभी आपसे ये भी पूछ देता है कि क्रायो प्रिजर्वेशन हम किस जो है उसमें करते हैं, तो आपको ऑप्शन दे देगा कि वाटर में, या फिर बोल देगा लिक्विड नाइट्रोजन में, देन उसके बाद आपको पूछ देगा कि कार्बन में, ये सब सारी चीज़ें ऑप्शन दे देगा। तो ध्यान रखेंगे क्रायो प्रिजर्वेशन हम लोग लिक्विड नाइट्रोजन में करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे sperm extender solution is called. Sperm extender solution को क्या बोलते हैं? एलिक्वोट, एलिक्वोट बोलते हैं हम लोग स्पर्म एक्सटेंडर सोल्यूशन को। नेक्स्ट है the function of cryoprotectant, जो क्रायोप्रोटेक्टेंट होते हैं उनका फंक्शन क्या होता है? To minimise the freezing of fluidity, ठीक है, क्या करते हैं फ्लूइड की जो फ्रीजिंग वो है फ्रीजिंग कैपेसिटी को मिनिमाइज कर देते हैं। नेक्स्ट है defence mechanism in shrimp does not include, तो डिफेंस मैकेनिज्म जो श्रिम्प का है वो क्या क्या इंक्लूड नहीं करता है, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका कंप्लीमेंट फिक्सेशन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था। ओके, नेक्स्ट है parasite responsible for fungal infection is, तो कौन से पैरासाइट है जो फंगल इन्फेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, तो यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इक्थियोथ्रिसस मल्टीफिलिस, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन था यहाँ पे। नेक्स्ट बात करेंगे neoplasm is synonyms of, neoplasm किसका सिनोनिम्स है, यहाँ पे आपका ट्यूबर का, सॉरी ट्यूमर का, ठीक है, ट्यूमर का ये जो है कि सिनोनिम्स है। ट्यूमर होते क्या हैं, जो है कि अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन, ठीक है, या फिर सेल डिवीजन कह लीजिए या सेल ग्रोथ कह लीजिए, ठीक है, ये होते हैं आपके ट्यूमर, जो कि आपको एक शब्द में कहें तो जिसे हम लोग बोलते हैं कैंसर, ठीक है, कैंसर। नेक्स्ट है normal calcium metabolism is affected by, जो नॉर्मल कैल्शियम मेटाबॉलिज्म है वो किसके द्वारा जो है अफेक्ट होता है, तो ये आपके कैडमियम, सी डी यानी कि कैडमियम के द्वारा अफेक्ट होता है। सो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे कैडमियम था। नेक्स्ट है ovary is enclosed तो ओवरी किस में इनक्लोज होता है? जो ओवरी, तो वो आपका सिस्टो ओवेरियन में ये वो जो है कि इनक्लोज होता है। सो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था सिस्टो ओवेरियन। तो ये रहे आपके पूरे के पूरे क्वेश्चंस, इतने ही क्वेश्चन हमें कलेक्ट कर पाए हैं, ठीक है। अगर आपके पास और भी क्वेश्चंस हैं तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। और वीडियो देखने के लिए और शेयर करने के लिए थैंक यू सो मच। और जुड़िए हमारे साथ हमारे इंस्टा और टेलीग्राम चैनल पे। आपको यूट्यूब पे फॉलो करना ही करना है। और आपको एक काम और करना है जो कि आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ डाउनलोड करिए हमारा Agriculture and GK ऐप, जो कि इंडिया का नंबर वन ई लर्निंग ऐप है। आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। तो जुड़िए हमारे साथ हमारे एंड्रॉयड ऐप पे, प्लस हमें यूट्यूब पे ज़रूर फॉलो करिए। Thank you so much, take care, bye bye.